जिंदाबाद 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 जिंदाबाद।
अरे इनकलाब जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। झारखंड सरकार शर्म करो, शर्म करो, शर्म करो, शर्म नहीं तो डूब मरो, डूब मरो, डूब मरो।
हाँ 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 हम्म
सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। कुछ गोदी मीडिया मीडिया वाले लोग दिखाना नहीं चाह रहे, लेकिन आपने दिखाया। सरकार बिल्कुल उनकी तरफ जो इसके मतलब जिन्होंने तबरेज़ की मॉब लिंच की, जिन्होंने तबरेज़ को मारा, उसके बचाव में एक तरह से उनकी लॉयर बन गई है सरकार, एक लॉयर की तरह काम कर रही है सरकार, उनके पक्ष में बिल्कुल चली गई है।
हाँ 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 हम्म हम्म
जिस तरह तबरेज़ के हत्यारों पे लगा तीन सौ दो का केस लगा, उसको तीन सौ चार में कन्वर्ट कर दिया गया।
हम्म हम्म
उसके बाद तीन सौ चार में कन्वर्ट कर खुद पुलिस आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है, एस पी आके अनाउंस करते हैं कि उनकी तीन सौ दो हटा के तीन सौ चार की जाती है।
हम्म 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 हम्म।
इस तरह लगता है कि मतलब सरकार पूरी तरह मिली हुई है और सरकार इसको इसे बचा रही है।
क्या लग रहा है आए दिन चाहे पहलू खान हो, अखलाक हो या TABREZ ANSARI हो, अलमुद्दीन हो, कहीं ना कहीं रोज मामले आते रहते हैं, कहीं ना कहीं भीड़ तंत्र मार देता है। इनका क्या सॉल्यूशन है, अ, कैसे बचा जाए लोगों को इस भीड़ तंत्र से?
इस भीड़ तंत्र से बचने के लिए सबसे पहले गजेंद्र भाई, एक तो गोदी मीडिया जो है, इस भीड़ तंत्र का एक कारण एक गोदी मीडिया है, और दूसरी भगवा आतंक।
हाँ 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 हाँ
जो भगवा आतंक है उससे बचने के लिए मुझे दाढ़ी रखने का शौक़ है, मुझे टोपी पहनने का शौक़ है, लेकिन मैं डर से दाढ़ी नहीं रख रहा हूँ, मैं डर से टोपी नहीं पहन के कहीं निकलता हूँ, कहीं मेरे साथ कहीं मैं जुनैद ना बन जाऊँ, कहीं मैं अखलाक ना बन जाऊँ, कहीं मेरे साथ मॉब लिंच ना हो जाए।
हम्म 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 हम्म।
तो ये सब सरकार करा रही है, एक स्टैंड चल रहा है सरकार का।
ए, क्या लग रहा है ये सरकार ने, आपने कहा सरकार कर रही है, कि सरकार इसे अ, वोट बैंक में बुनाना चाहती है?
जी बिल्कुल बिल्कुल, ये सरकार का वोट बैंक है।
हाँ
जैसे मैं जो बोल रहा हूँ ये शायद खराब वर्ड हो, लेकिन जैसे आतंकवाद माइंड वॉश करके हुआ होता है, उस तरह सरकार एक ये माइंड वॉश ब्रेन वॉश करके और लोगों को इस तरफ ढाल रही है, मॉब लिंच के लिए ढाल रही है।
हाँ हाँ हाँ
आप अगर उसके हल्का सा भी सरकार के खिलाफ बोलो, लोग सुनने को तैयार नहीं है। हालांकि जो जायज़ है, जो गलत है, सरकार ने कहा था कि पैंतीस रुपये मैं पेट्रोल दूंगा, लेकिन आई तो आज अठहत्तर रुपये दे रही है, लेकिन सरकार उसके खिलाफ, लोग उसके खिलाफ नहीं सुनेंगे।
हम्म
क्यों? ब्रेन वॉश हुआ है। सरकार ये मॉब लिंच करा रही है। सरकार का काम, सरकार अपना काम भूल गई है। मॉब लिंच कराना, हिंदुत्व के एजेंडे पे चलना, सिर्फ हिंदू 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 धर्म, वो भी हिंदू धर्म में सिर्फ अपर कास्ट, दलितों की भी मॉब लिंचिंग हो रही है, रोहित वेमुला हो गया, और भी बहुत सारे लोग हैं, दलित दलितों को भी मॉब लिंचिंग हो रही है।
हम्म। नहीं, ऐसे प्रोटेस्ट तो आए दिन होते रहते हैं, क्या लग रहा है इन प्रोटेस्टों से कोई असर अ, पड़ पाएगा सरकार पर?
जी बिल्कुल, ये तो हमारी एक कोशिश है, छोटी सी पहल है, लेकिन कुछ गोदी मीडिया बिक गई है इससे।
हाँ हाँ हाँ
लेकिन सरकार बिल्कुल एक अपने तरफ से अपने काम से हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हमारी कोशिश है होगी इंशाल्लाह, कहीं उसके दिल में रहम आया कुछ, वो तो एक फिरौन की तरह है, उसका दिल कहीं पसीजा तो कहीं हो जाए।
हम्म हम्म हम्म।
हमारा काम है प्रोटेस्ट करना। अल्लाह ने कहा है कोशिश करो, कोशिश करने वाले की जीत होती है। हम कोशिश कर रहे हैं कहीं तबरेज के हत्यारों को फांसी हो, कहीं उस पर फिर से तीन सौ दो लग जाए, इंशाअल्लाह कहीं हो जाए।
कुछ दिनों बाद JHARKHAND में चुनाव है, क्या लग रहा है चुनावी एजेंडा बनाया जा रहा है?
जी बिल्कुल, ये चुनावी एजेंडा है, मॉब लिंच को करके चुनावी एजेंडा।
हाँ। हम्म।
ये इस वक्त इतने दिनों बाद, दो महीने, ये बात लगभग दब चुकी थी, फिर हटाया क्यों गया?
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि चुनाव आ रहा है, चुनाव के अब सीट बंटवारा हो रही है वहाँ पे, तो इसलिए एक चुनावी एजेंडा बन गया ये कि ये मतलब ये हमारे लोग अब इससे जीतेंगे, पूर्ण बहुमत आएगी और फिर वहाँ पे मॉब लिंच करेंगे, ऐसा फिर ऐसा कुछ होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये चुनावी एजेंडा है मॉब लिंच को।
क्या क्या लग रहा है, मोदी जी तो अपने भाषण में कहते रहते हैं सबका साथ सबका विश्वास, तो क्या लगता है उन्हें मुसलमानों का वोट नहीं चाहिए बीजेपी को, या मुसलमानों को अलग नज़र से वो देखती है? हाँ।
बिल्कुल अलग नज़र से देखती है, उसको वोट नहीं चाहिए, क्योंकि हमारी वोट सत्रह परसेंट है, हमें फ़कीरों की तरह देखी जाती है, वो एक विशेष वोट बैंक की तरह जाती है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और दूसरी बात, वोट की बात ही नहीं है, यहाँ तो सब मशीन वगैरह उसकी है, हम बटन दबाते हैं किसी और का, वोट चला जाता है किसी और का।
हम्म। हम्म।
सौ एक सौरभ नाम के आम आदमी पार्टी के विधायक है, वो विधान विधानसभा में दिखाए भी थे, उन्होंने दिखाया था ई वी एम हैक करके बताया था कि ऐसे ई वी एम होता है।
हम्म। हम्म।
तो वो तो उनकी अपनी गवर्नमेंट अपनी हो गई है हर चीज़, इसमें कोई वोट बैंक की बात ही नहीं है। बटन दबाओ किसी और को, वोट जाए किसी और को।
क्या क्या लग रहा है आपको, कोई उम्मीद है वहाँ के प्रशासन से या सरकार से? क्या TABREZ ANSARI को या उनकी जो बीवी है उनको आ, क्या कोई मिल पाएगा उनको?
हम बस उम्मीद है कहीं रहम आ जाए कहीं उसके दिल में, लेकिन वो जालिम है, जालिम के दिल में जल्दी रहम आता नहीं है।
हाँ। हाँ। हाँ।
अशोक भी बदला था बहुत जमाने के बाद, भाइयों की निन्यानवे भाइयों की हत्या करने के बाद अशोक बदला था। कहीं हो सकता है वैसा कुछ हो, इतनी मॉब लिंच हो गई, कहीं दिल में रहम आ जाए, कहीं बदल जाए, वो भी बदल सकता है।
नहीं, बदलने की क्या बात है, बीजेपी के नेता मंत्री तो उन्हें जाके मालाएं पहनाते हैं, उनसे मिलते हैं जेलों में जाके, तो क्या उम्मीद कहाँ जताई जाए? इसमें तो कहीं गुंजाइश बचती नहीं है। हाँ।
बिल्कुल ऐसा हो, होता है, लेकिन लेकिन वो लोग अलग माइंड के हैं।
हाँ। हाँ।
कुछ लोग उसमें सही भी थे, कुछ लोग ऐसे नहीं पूरी बीजेपी पार्टी खराब है, जैसे मनोहर पर्रिकर थे, अभी रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन, ये लोग अच्छे आदमी हैं, अच्छे लोग, अच्छे जगह से बिलोंग करते हैं।
हाँ। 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 हाँ।
इन लोगों के मोटिवेशन से कहीं देश डेवलप कर जाए, कहीं वो लोग इस इस रास्ते से हटाए, लेकिन अभी लग नहीं रहा है, अभी उम्मीद बिल्कुल नहीं है हमको।
क्या क्या जो बीजेपी में जो मुस्लिम नेता हैं वो तो इस मामले में कोई आवाज़ नहीं उठाते।
बीजेपी में मुस्लिम नेता है ही नहीं, सिर्फ नाम के मुस्लिम नेता है। उनकी वाइफ को देखा जाए, उनकी अलिया को देखा जाए, वो बीजेपी के लीडर की बेटी है, वो तो गुलाम बने हुए हैं। वो मुस्लिम नेता कहाँ है? वो नेता नहीं है मुस्लिम नेता। वो अब मानो कि आप वो अपना धर्म परिवर्तन तक कर चुके हैं। उनकी बीवी हिंदू है, उनकी बीवी अलग रिलीजन से आती है, उनकी बीवी बीजेपी नेता के बेटी है, आडवाणी जी की बेटी है, मुरली मनोहर जोशी जी की बेटी है, तो क्या है मुस्लिम नेता? बीजेपी में कोई मुस्लिम नेता नहीं है।
ये तबरेज़ के इंसाफ के लिए ही हम लोग यहाँ जमा हुए हैं।
हम्म
तीन सौ दो को तीन सौ चार किया गया है।
हम्म
ये अभी पिछले पाँच सालों में कोई नई बात नहीं है, ये गवर्नमेंट की एक सोच बन चुकी है।
हम्म।
कि मुसलमानों के ख़िलाफ़, दलितों के ख़िलाफ़ इस तरह के केस हो रहे हैं, उनको कमज़ोर करने के लिए ये सब किया जा रहा है और पुलिस मुलजिमों की पूरी मदद कर रही है, गवर्नमेंट मदद कर रही है, पूरी सरकार उनकी मदद कर रही है।
हम्म हम्म हम्म
उसी के ख़िलाफ़ हम लोग यहाँ जमा हुए हैं कि उसको तीन सौ दो की जो धारा उन पर लगी हुई थी वो दोबारा से वही धाराएं उन पर दोबारा लगें और उनको उसकी सज़ा मिले।
हम्म
ये आजकल जो ये सब हो रहा है, जो लोग जुल्म कर रहे हैं, ज़्यादती कर रहे हैं, लोगों को मार रहे हैं, मॉब लिंचिंग हो रही है, तो इसमें गवर्नमेंट सीरियस नहीं है।
हम्म
ये एक सियासी मर्डर है। ये सब एक माहौल बनाने के लिए किया जा रहा है और पूरे पूरे हिंदुस्तान में एक खौफ का माहौल बनाया जा रहा है।
हम्म
आप जहाँ भी देखें खौफ का माहौल है, एक डर का माहौल है और जो गुनहगार हैं उनको भी ये यकीन हो चुका है कि हम कुछ भी कर लें हमें सज़ा नहीं होगी।
हम्म
आज तक जितने भी केस हुए हैं, आप किसी भी केस को उठा के देख लीजिए, अखलाक का केस हो, पहलू का केस हो, एक महीना, पंद्रह दिन, बीस दिन, दो महीने में ज़मानत मिल जाती है। और कुछ ना कुछ ऐसी धाराएं और उनकी एफ I R में इस तरह की कमज़ोरी जानबूझकर छोड़ी जाती है जिससे आगे चल कर के उन लोगों को राहत मिलती है और वो जेल के बाहर घूम रहे हैं।
हम्म
इस पर कोई हुकूमत, कोई विपक्ष आवाज़ उठाने के लिए तैयार नहीं है।
विपक्ष क्यों नहीं आता इस तरीके के केसों में?
विपक्ष तो है ही नहीं, विपक्ष तो है ही नहीं, क्योंकि विपक्ष की भी कहीं ना कहीं कुछ खामियां थीं, कुछ गलतियां थीं, उनको छुपाने के लिए अपने किसी ना किसी दबाव में वो लोग खामोश।
हम्म अच्छा, प्रधानमंत्री सबका साथ सबका विकास, अब सबका विश्वास की बात करते हैं, क्या उन्हें ये नहीं नजर आता कि इस तरीके के केस जब होते हैं तो एक खास कम्युनिटी या एक खास समुदाय बहुत अकेलापन महसूस करता है, असहाय महसूस करता है, उन्हें ये पता नहीं चलता होगा?
ये असल में हमारे प्रधानमंत्री जी के बारे में बहुत मशहूर है कि जुमलेबाजी अच्छी कर लेते हैं और ये भी एक, मैं समझता हूँ, एक जुमला ही है, सबका साथ सबका विकास, और एक नया जुमला जुड़ा था सबका विश्वास, तो ये भी एक जुमला है और जुमले के अलावा और कुछ नहीं है।
हाँ हम्म हाँ।
ये सब एक सोची समझी साजिश है मुसलमानों के ख़िलाफ़ और दलितों के ख़िलाफ़, कमज़ोर तबकों के ख़िलाफ़। तो हमें तो कोई उम्मीद नहीं है इन लोगों से, हमें कोई उम्मीद नहीं है।
अभी क्या लगता है
लेकिन अभी कानून ने हमें जो हक दिया है अपनी आवाज़ उठाने का, अपनी आवाज़ को संविधान, हम इंशाअल्लाह उसको आवाज़ को उठाते रहेंगे।
संवैधानिक दायरे से आप आवाज़ उठाते रहेंगे?
इनके जुल्मों से हम दबेंगे नहीं।
चलिए।